भाश्पा को भागाना ही नहीं भाश्पा को खदेर रहा है और संभिधान को हम लोग मिटने नहीं देंगे जो संभिधान मिटा रहा है उसको मिटा करके हम लोग रहेंगे जो सत्रा महिने में कि ये स्वी यादव जी ने करके दिखाया वो सत्रा साल में पल्टूराम ने कुछ नहीं करने काम किया और इंडिया महागडबंदन को जो नेता छोड़ के गया वो बाद में पस्ता आएगा और ये वार मेरे साथ बोलिये कि भाजपा भगो भाजपा भगो बिहार सरकार के भूतपूर मंत्री केज प्रताप यादव जी आपके इंतजार की घरी खाती हुई वो आपके समग चा रहे इंडिया मागडबंदन के सवी नेता गन और दूर से चल के आए हमारे नौजवान साथी बिहार की तमाम जन्ता आज एक समझिये कि बहुत बड़ा परव का योजन किया गया है और ऐसा पर्व है कि हमारे पास सबसे अन्मोल रत्न है वो अन्मोल रत्न है जो कि मैं आख के सामने आज बताना चाहता हूँ वो अन्मोल रत्न है तेजस्वी परसाद यादव और साथी साथ हम लोग विचारधारा अदर्डे स्वी लालो परसाद यादव जी की विचारधारा को फॉलो करने वाले लोग हैं और समाजी किनाय को आगे बढ़ाने के लिए हम लोग दोनों भाई जन विश्वास यात्रा के दोरान हम लोग ने घुमने का काम किया और सभी नौजवानों को एक अत्रित करने काम किया जो सत्रा महिने में के ये स्वी यादोजी ने करके दिखाया वो सत्रे साल में पल्टूराम ने कुछ नहीं करने काम किया मैं ज़्यादे टिपिनी नहीं करना चाहता हूँ कि आगे राउल गांदी जी भी आने वाले हैं और सभी नेतागान यहां उपस्ती थे अभी सारे बिदायक गंड सारे पुरु बिदायक सारे पदकारी गंड तमाम लोगों और बिहार की तमाम जंता भाजपा को भागाना है भाजपा को भागाना ही नहीं भाजपा को खदेर रहा है तो इसलिए हम आप लोग को कहाना चाहते हैं कि पूरे तरीके से पूरे बिहार के लोग और जो बिहार से बाहर भी जो लोग थे वो लोग भी यहां आ गया है यहाद है कि हमारी जो बाहन जो सिंगापुर में रहती है रोहनी आचारा जी वो भी यहाँ उपस्तित है। हमारी बड़ी बाहन जो है मिसा बारती जी भी यहाँ उपस्तित है। हम यह कहना चाहते हैं कि पूरे तरीए से आप लोग गोलबंद हो करके इंडिया महागडबंदन पर एक बार भरोसा करने का काम कीजिए। हम यह कहना चाहते हैं जो पिछले बार जो इंडिया महागडवन्न जो बना और अभी जो चल रहा है और इंडिया महागडवन्दन को जो नेता छोड़के गया वो बाद में पस्ता आएगा तो यह हम कहना चाहते हैं आप लोग सारे लोग गोल बंद होईए और संबिधान को हम लोग मिटने नहीं देंगे जो संबिधान मिटा रहा है उसको मिटा करके हम लोग रहेंगे और जितने भी हमारे दलित भाई है या ती पिछड़ा भाई है तमाम लोग एक प्लेटफॉर्म पे आने का काम किजिए मैं जानता हूँ कि यह RSS के लोग और भर्षपा के लोग जो है वो पूरे तरीके से फैला इसी के लिए हमने अपना DSS बनाने का स्थापना किया है जो केंदर सरकार है उसकी जो नीव है उसको हम लोग हिला करके आज रख देंगे और जो केंदर जो है वहां बैट करके और जो यहां की सरकार है आप देख लिए कल मैं सड़कों पे निकला था क्योंकि हमारे लोगों को रोकने का काम किया तो मैं सुम एक वज़े रात मैं उट करके जाम चुड़ाने का काम किया था मैं मैं खुद गया हमारे लोगों को रोकने का काम किया क्योंकि यह अग्डर अंदर मोदी आए थे क्योंकि वो डर चुके हैं पूरे तरीके से वो डर पर ज्यादा फोकस कर रहे हैं हम लोग क्योंकि हम लोगों ने जो वादा किया है रोजगार का वो हमने रोजगार देने का काम किया है और यह जो सरकार टिपनी कर रही है जगा जगा पर पोस्टर लगवारी है कि रोजगार का मतलब नितीज को है रोजगार का मतलब नितीज क आप लोग सब लोग को रोजगार मिला, सारे लोग इसके साक्षी है, सब लोग जानते हैं, लेकिन जो सरकार है, उसको हम लोग को खदेर देना है, इसलिए आप लोग पूरे तरह के लिए चंद सब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विडाम दिता हूँ, कि आगे भी और ने और ये मेरे साथ बोलिये कि भाजपा भगाओ, भाजपा भगाओ, जाहिन जाभारत, शुक्रिया तेजप्रताब जी, मैं पुना अगरा करता हूँ, कि जो दाहिनी साइड में टावर है, अगर ये टावर गिर गिर गया, तो कोई कुछ नहीं सुन पाईएगा, कितनी मेहनत आप लोगों ने की है, किस जजबे के साथ आप सब लोग है, बाई साइड में भी बेरिकेट पे दवाब है, दायने भी बेरिकेट पे दवाब है, कृपिया प्रसासन का सायोग करें, और प्रसासन आप